मित्रों, रायपुर नाम का एक गाँव था। उस गाँव में दो भाई रहा करते थे। एक का नाम था रामू, दूसरे का नाम था जीतू। दोनों बड़े प्यार से रहते थे। दोनों भाई एक ब्राह्मण के घर में पैदा हुए। रामू के पास दो बेटे थे।
वह पूजा पाठ करके किसी तरह से अपना घर परिवार चलाता था और रहता था। जीतू की कोई संतान नहीं थी, इसी वजह से उसकी पत्नी बहुत दुखी रहा करती थी। कहती थी, आपके भाई के पास दो बेटे हैं।
रामू की पत्नी रामू से कहती है कि देखो, छोटे भैया के पास कोई संतान नहीं है, क्यों ना हम अपना एक बेटा उनको दे दें। रामू कहता है, चलो ठीक है, जीतू से बात करेंगे।
तभी रामू जीतू के पास जाता है और कहता है कि भाई, तुम्हारे पास कोई संतान नहीं है, तुम मेरा एक बेटा अपने पास रख लो और उसकी परवरिश करो। जीतू कहता है, ठीक है भैया, एक बेटा हम अपने पास रखेंगे और उनकी अच्छे से परवरिश करेंगे। और कहता है कि इस बात का किसी को भैया पता नहीं चलना चाहिए। रामू ठीक है कहकर वहाँ से अपने पूजा पाठ के काम के लिए निकल पड़ता है और यह सोचता ही रहता है कि चलो कुछ हमारा भी बोझ हल्का हुआ। तभी जीतू अपने बेटे से कहता है कि बेटा देखो, अच्छे से पढ़ाई लिखाई करना जिससे तुम बहुत आगे बढ़ जाओ।
यही सब बातें जीतू अपने बेटे को बड़े प्यार से समझाता है और बताता है और उसका नाम एक अच्छे स्कूल में लिखवाता है जहाँ पर उसे अच्छी शिक्षा मिले। वह लड़का स्कूल में अच्छे से पढ़ाई करके अच्छे नंबर से पास होता है और अपने पिता का नाम रोशन करता है। उस लड़के की लगन को देखकर और भी लड़के उससे प्रेरित होते हैं और उसी के जैसा पढ़ाई में अच्छा नंबर लेकर पास होने की सोचते हैं और उस लड़के के साथ रहने लगते हैं। वह छोटा बच्चा शिक्षा अर्जित करके एक शिक्षित नागरिक बनता है और अपने माता पिता से मिलने के लिए घर पर आता है। माता पिता उसे देखकर बहुत प्रसन्न होते हैं, कहते हैं कि आज हमारा बेटा इतना बड़ा हो गया पढ़ लिख कर। जीतू कहता है कि बेटा, तुम्हारी स्कूली शिक्षा तो पूरी हो गई, अब कहीं नौकरी ढूंढ लो जिससे हमारा भी खर्चा आसानी से चले। वह लड़का शहर की तरफ रवाना हो जाता है और कंपनी में काम की तलाश में निकल जाता है। वह रास्ते में जाते हुए यही सोचता है कि कहीं पे अच्छा काम ढूंढ लूँ, फिर हमारा भी काम अच्छा हो जाएगा। वह लड़का एक बड़ी कंपनी में काम ढूंढ लेता है जहाँ पर उसे अच्छी तनख्वाह मिलती है, जिससे उसका सारा काम सुधर जाता है और घर भी पैसा देने लगता है। कुछ दिन बीतने के बाद वह लड़का अपने घर आता है और अपने पिता जीतू से मिलता है और कहता है, पिताजी मुझे एक अच्छी नौकरी मिल गई है जिससे हमें अच्छी तनख्वाह मिल रही है, अब हमें कोई दिक्कत नहीं, आपको काम करने की भी ज़रूरत नहीं। वह अपने बड़े बाबूजी से भी मिलने जाता है और उसका छोटा भाई उसे देखकर उससे ईर्ष्या करने लगता है कि यह तो मुझसे बड़ा हो गया, अब इससे क्या बात करनी है मेरी। लेकिन वह लड़का अपने छोटे भाई से बहुत प्यार करता था और बगीचे में वह यही कहता है कि भाई मुझसे दूर क्यों हो, मेरे पास क्यों नहीं आते, मुझसे बात करना नहीं चाहते क्या? यही कहते हुए वह वहाँ पर खड़ा होता है। छोटा भाई उसे देखता ही रहता है लेकिन कुछ कहता नहीं, चुप रहता है। तभी वह छोटा भाई वहाँ से चलकर घर चला आता है, लेकिन वह बड़ा भाई उसको लेकर बहुत परेशान रहता है। वह घर पर भी उससे मिलने आता है और कहता है, भाई क्या दिक्कत है मुझसे बताओ, मैं तुम्हारी समस्या का समाधान करूँगा। वह छोटा भाई कहता है कि मैं तुमसे क्या कहूँ, तुम तो बहुत बड़े आदमी हो गए। छोटे भाई की काफ़ी समय से तबीयत ख़राब रहने की वजह से उसका दिमाग कुछ ख़राब हो गया था और इसी वजह से वह किसी से सही से बातें नहीं करता था। यह समझकर बड़ा भाई उसे डॉक्टर के पास लेकर आता है और सारी बात बताता है। डॉक्टर भी उसे देखकर समझ जाते हैं कि इसकी दिमागी स्थिति सही नहीं है। वह दवाएं लिखती हैं और कहती हैं कि ठीक है, इन्हें समय पर दवा खिलाइए और यह सही हो जाएंगे, अभी इनको कोई दिक्कत नहीं, यह जल्द ही ठीक हो जाएंगे, आप घबराओ मत। दोनों भाई डॉक्टर से दवा लेकर घर वापस आ रहे थे। तभी बड़ा भाई यही सोचता है कि मेरा छोटा भाई जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और मैं इसे अपनी तरह कहीं ना कहीं लगवा दूंगा। घर पर दोनों भाई रामू और जीतू दोनों भाइयों का इंतज़ार कर रहे थे कि दोनों कब आएंगे। थोड़ी ही देर बाद जीतू कहता है, देखो दोनों आ गए, दोनों एक साथ हैं, दवा लेकर आ गए, अब इनको भी यह बड़ा भाई इनको ठीक करवा देगा और यह भी बड़े भाई की तरह अच्छा काम करने लगेगा, जिससे इसकी भी समस्या दूर हो जाएगी। यही कहते हैं। तभी जीतू कहता है कि जिससे तुम इतनी ईर्ष्या करते थे यह तुम्हारा सगा भाई है। यही कहकर वह चुप हो जाता है। तभी दोनों आपस में गले लग जाते हैं और कहते हैं कि माफ़ कर दो भैया, हमने आपसे बहुत बड़ी भूल कर। वीडियो पसंद आई हो मित्रों तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो, एक छोटा सा कमेंट डाल दो।